Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको घर में पड़े जो एक्स्ट्रा सामान होते हैं उसी से मैं आपको organizer बनाना या फिर घर को organize करना बताऊंगी। तो चलो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो हमारे हैंड टॉवल होते हैं उस हैंड टॉवल को लिया। इस हैंड टॉवल को हमें साइड से, दोनों साइड से और एक बीच में से हमें सेंटर में इसको सिलाई लगा लेनी। जहाँ पर ये रेड लाइन है उसी रेड लाइन पे हमें इसको स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद देखिए हमारे यहाँ पर ये टू पॉकेट बन गई है। पॉकेट बनने के बाद हमें यहाँ पर हैंगर को लेना है और हैंगर को इस तरीके से यहाँ पर हमें इसको स्टिच कर लेना है। यहाँ पर स्टिच हो गया। स्टिच करने के बाद देखिए हमारा टू पॉकेट वाला organizer बन के रेडी है। अब आप इसको चाहो तो इसको बाथरूम में या फिर अलमीरा में भी कहीं भी इसको हैंग कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैं इनको अलमीरा में इसको पर्स रखने के लिए इसको हैंग किया है, तो आप इसको कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आप वॉल पे यहाँ पे जहाँ पर हमारे स्विच होते हैं फ़ोन चार्ज करने के लिए, आप वहाँ भी लगा सकते हो। फ़ोन को चार्ज में लगा के इसमें पॉकेट में आप डाल सकते हो। उसके अलावा आप कोई भी रेगुलर जो गोगल्स से होते हैं उनको भी आप लगा के रख सकते हो। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक दुपट्टा लिया है। ये मेरा पुराना दुपट्टा है, कोई सूट फट गया था तो दुपट्टा पड़ा है, तो मैं उस दुपट्टे का यूज़ कर रही हूँ। इस दुपट्टे की जो विथ है, मतलब चौड़ाई है, थोड़ी कम है, तो इसलिए मैंने इसको थ्री फोल्ड किया है। अगर आपकी दुपट्टे की चौड़ाई ज़्यादा है तो आप इसको चार फोल्ड या पाँच फोल्ड आप अपने दुपट्टे के अकॉर्डिंग इसको कर सकते हो। तो मैंने इसको यहाँ पर देखिए इस तरीके से किया है, थ्री फोल्ड कर लेना है। थ्री फोल्ड करने के बाद यहाँ पे लंबाई की साइड से हमें इसको डबल फोल्ड और कर लेना है। तो मैंने इसको अच्छे से डबल फोल्ड करके इसको सेट कर लिया है। सेट करने के बाद हमें यहाँ पर दो हैंगर लेने हैं और जहाँ पे हमारा दुपट्टा खुला है, खुले की साइड से हमें दोनों हैंगर को एक साथ इसके अंदर डाल देना है। तो मैंने दोनों हैंगर को इसमें डाल दिया है। डालने के बाद आप जहाँ पर ओपन साइड है, ओपन साइड पे आप स्टिच कर लीजिए। आप चाहो तो इसे अच्छे से फिनिशिंग करके इसको फोल्ड करके भी स्टिच कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर जो स्टिचिंग वाला पार्ट है हमारा अंदर की साइड आ जाएगा, तो मैंने इसको ऊपर से ही सिलाई लगाई है। तो अभी हमारे देखिए सिलाई कुछ इस तरीके से है। तो इस सिलाई को अंदर करने के लिए मैं यहाँ पर जो हमारा दुपट्टा है उसको हैंगर की तरफ से इस तरीके से फोल्ड कर दूंगी, ताकि हमारी जो सिलाई है वो अंदर की तरफ चली जाए। इसी तरह दूसरी तरफ भी हम हैंगर को इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। दोनों साइड से इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा। फोल्ड होने के बाद जो हमारी सिलाई है उस सिलाई को हम सेंटर में लेके आ जाएंगे। हमारी सिलाई यहाँ पर सेंटर में आ गई है। सेंटर में आने के बाद हमें यहाँ पर एक हार्डबोर्ड लेना है, उतना हार्डबोर्ड लेना है जितना हमें इसका स्पेस रखना है। तो मैंने यहाँ पर जो बच्चों के रजिस्टर वाला हार्डबोर्ड होता है मैंने उसी को लिया ताकि वो थोड़ा मजबूत है। तो इस तरीके से इसको जितना स्पेस है उस दोनों साइड से हमें इसको स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए इतना मैं स्टिच कर लूँगी। आप चाहो तो बिना स्टिच किए भी हार्डबोर्ड को आप ऐसे ही रख सकते हो। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर जो ये बोर्ड लिया है इसको इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद देखिए हमारा यहाँ पर organizer बन के बिल्कुल रेडी है। मैं आपको इसको हैंग करके बताती हूँ कि इसको हम कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये organizer बन के रेडी है। मैंने यहाँ पर देखिए हैंग में इसको हैंगर में इसको हैंग कर दिया है। उसके बाद आप यहाँ पर कोई भी अपने कपड़े रखकर इसको organize करके रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर सारी टी शर्ट्स को रख के इसको organize किया है। आप यहाँ चाहो तो अपने पर्स को, जीन्स को या कोई भी आइटम को यहाँ पर रख के इसको organize करके रख सकते हो। छोटे मोटे आइडियाज़ हैं। तो चलते हैं हम अपने यहाँ पर नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर मैंने ये ऐसे ही पड़ा था, सूट में से बच गया था, तो फैब्रिक है, साटन का फैब्रिक। तो यहाँ पर अपने आप कुशन लेना है, कुशन को इस तरीके से इसके ऊपर फोल्ड करना है। मैंने यहाँ पर एक फोल्ड किया, जितना आपका भी फैब्रिक है आप उसके अकॉर्डिंग इसको फोल्ड कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर देखिए पूरे फैब्रिक को इसके साथ अच्छे से इसको अटैच कर लिया है। अटैच करने के बाद अब यहाँ पर जो हमारे साइड में से बचे हुए थे उसको यहाँ पर ट्रायंगल शेप में इसको फोल्ड कर लेना है। इसी तरह दूसरी तरफ भी हमें इसको फोल्ड कर लेना है। इसमें हमें कोई भी सिलाई नहीं करनी है, बस हमें इसको सिर्फ फोल्ड ही करना है। तो इसको फोल्ड करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ ले आएंगे और दूसरा पार्ट भी ले आएंगे। तो इसको पहले हम यहाँ पर इसको पिनअप कर लेते हैं, ताकि पिनअप करने से एक बार जो हमारा जो भी हमने कपड़े को फोल्ड किया है वो बिखरेगा नहीं। तो एक बार मैंने इसको पिनअप कर लिया, उसके बाद हम यहाँ पर हल्की सी हाथ से इसको सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद जो भी हमारे कॉर्नर्स है, कॉर्नर्स को हम ठीक कर लेंगे ताकि हमारा अच्छे से कुशन है वो एकदम सेट हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आप कोई भी बटन या वॉच लगा के इसको डेकोरेट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर देखिए इसको स्टिच करके यहाँ पर इसको बटन लगा लिए है। उसके बाद मैंने पिन को रिमूव भी कर दिया है। इस तरीके से हमारा देखिए कुशन बन के बिल्कुल रेडी है, कोई सिलाई भी नहीं करनी पड़ी। इस तरीके से हम अपने यहाँ पर सोफे पे रख के अपने रूम को या सोफे को organize करके रख सकते हैं। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो जो मैंने यहाँ पर दुपट्टे वाला आइडिया बताया था वो सेम उसी प्रोसेस का है, लेकिन मैंने यहाँ पर पिल्लो कवर लिया है, जो राउंड पिल्लो होता है उसी को लिया है। उस वाले organizer में मैंने यहाँ पर सिलाई लगाई थी, लेकिन इसमें मैं सिलाई नहीं लगाऊंगी, आपको डायरेक्ट ही बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने देखिए ये हार्डबोर्ड लिया है, पुराना हार्डबोर्ड, दो हैंगर और कुछ मैंने यहाँ पर पिंस लिए है। तो यहाँ पर जो इसके कॉर्नर्स है, कॉर्नर्स को हमें इसके अंदर डाल लेना है। डालने के बाद आप चाहो तो यहाँ पर सिलाई लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर पिन का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं तीन तरफ तीन या चार यहाँ पर पिंस लगा दूंगी, बड़ी पिंस लगाऊंगी ताकि हमारा जो भी इस पर वजन है वो अच्छे से सेट हो जाए। छोटी पिन लगाने से हमारी पिन खुल सकती है, तो यहाँ पर आप बड़ी पिन लगा लीजिए ताकि हमारा organizer बन के बिल्कुल सेट हो जाए। और अगर आप पिन यूज़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पर सिलाई भी लगा सकते हो। तो इस तरीके से देखिए हमारा यहाँ पर ये बन के रेडी है। उसके बाद हमें हमारे जो हार्डबोर्ड है, हार्डबोर्ड को बीच में सेंटर में इसमें डाल देना है। उसके बाद जिस तरीके से ऊपर की साइड हमें हैंगर लगाया था वैसे ही नीचे की तरफ भी हम यहाँ पर इसमें हैंगर लगा देंगे और यहाँ पर भी हम इसको पिन से अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर इसको पिन से अटैच कर रही हूँ। तो पिन से अटैच होने के बाद हमारे मैंने तीनों तीन तरफ पिन लगाई है तो काफ़ी ये मजबूत भी बन गया है। तो यहाँ पर देखिए पिन लगा के मेरा बिल्कुल organizer बन के रेडी है। चलिए मैं इसको भी आपको हैंग करके बताती हूँ। तो यहाँ पर उसी organizer की तरह मैंने इसको भी हैंग कर दिया, लेकिन ये थोड़ा छोटा बना है, वो थोड़ा लंबा था। तो मैंने यहाँ पर इसमें अपने पर्स डाल के रख दिए हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको किसी भी तरह भी इसको यूज़ कर सकते हो। चाहो तो आप इस तरीके से इसके अंदर पर्स की जगह आप यहाँ पर टी शर्ट्स या जीन्स भी रख सकते हो। तो कोई भी कपड़े या आप अपने अकॉर्डिंग जिस तरीके से आप सामान रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप अपने घर को organize करके रख सकते हो। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडियाज़ की तरफ। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक कैरी बैग ली है, तो इस कैरी बैग को हम डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इसकी शेप है वो कुछ बॉक्स की तरह दिखने लग जाएगी आपको। तो ये जो कैरी बैग है, जो थैला होता है वो थैले वाला बैग है। तो जो मिठाई या फिर केक लेके आते हैं ये वो वाला ही थैला है, ताकि इसका organizer काफ़ी अच्छा और इसका स्पेस है वो काफ़ी अच्छा होता है। इसके हैंडल को जो है आप इसको कट कर लीजिए या फिर अंदर की तरफ इसको फोल्ड करके रख दीजिए। उसके बाद नीचे की साइड से मैंने एक कार्डबोर्ड लगाया है। कार्डबोर्ड लगाने के बाद साइड में भी हम यहाँ पर इनकी साइज़ का कार्डबोर्ड को कट करके कार्डबोर्ड भी इनके अंदर हम इसके अंदर डाल देंगे, ताकि हमारे साइड से भी हमारा organizer है वो काफ़ी मजबूत बन जाए। तो मैं चारों तरफ से यहाँ पर कार्डबोर्ड को डाल दूँगी। आप कोई भी कार्डबोर्ड ले लीजिए, अगर मोटा कार्डबोर्ड लोगे तो आपका जो organizer है वो काफ़ी अच्छा बनेगा। आप पतला लोगे तो पतला लेने से थोड़ा सा आपकी शेप तो आ जाएगी, लेकिन जब हम इसको इधर उधर हाथ में लेंगे तो थोड़ा सा हमारा जो कार्डबोर्ड है वो मुड़ जाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पर मोटा कार्डबोर्ड ही इसमें यूज़ करें। तो यहाँ पर देखिए हमारा organizer बनके बिल्कुल रेडी है। तो मैं इसमें इसके अंदर आपको कपड़े डाल के दिखाती हूँ। जब तक मैं कपड़े डाल रही हूँ तब तक आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा आइडिया आपको सबसे अच्छा लगा। अब देखिए मैंने यहाँ पर इतने सारे कैरी बैग बना के इसको अलमीरा में इसको organize करके।